diwali आने वाली है। diwali का त्योहार हिंदू धर्म के लिए सबसे बड़ा त्योहार माना जाता है। diwali पर पटाखे जलाने का चलन है। इस दिन लोग खुशियां मनाते हैं और पटाखे जलाते हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों से बढ़ते प्रदूषण की वजह से कई राज्यों में पटाखों पर रोक लगाई गई है। तो अब diwali आते ही सबके मन में सवाल आने लगता है कि क्या इस बार पटाखे जला पाएंगे या नहीं। अब कोर्ट ने इस सवाल का जवाब दे दिया है। दरअसल बॉम्बे हाई कोर्ट ने पटाखों पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाने से मना कर दिया है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने भी साफ कर दिया है कि पटाखों को लेकर जो निर्देश पहले जारी किए गए थे वो सिर्फ दिल्ली एनसीआर ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए थे। कोर्ट ने ये भी कहा कि राज्य सरकारों की जिम्मेदारी बनती है कि वो वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण पर लगाम लगाने के लिए जरूरी कदम उठाए। वहीं सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब ये साफ हो गया कि diwali पर पटाखे जलाने का नियम अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग होगा। कोर्ट ने कहा कि प्रदूषण के स्तर को देखते हुए राज्य सरकार को पटाखों के बैन पर फैसला लेना है। यानी जिस राज्य में पटाखे पूरी तरह से बैन है वहां पटाखे नहीं जलाए जा सकते। अगर किसी राज्य में ग्रीन पटाखे जलाने की अनुमति है तो वहां सिर्फ ग्रीन पटाखे ही जलाए जा सकते हैं। पटाखे पर बैन मामले की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पर्यावरण संतुलन बनाए रखने की जिम्मेदारी सिर्फ कोर्ट की नहीं है, लोगों को भी और ज्यादा सतर्क होना पड़ेगा। इसके साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि आजकल बच्चों से ज्यादा बड़े पटाखे चलाते हैं, इसलिए लोगों को पर्यावरण के बारे में सोचने की जरूरत है। जब पर्यावरण संरक्षण की बात आती है तो ये गलत धारणा बना ली जाती है कि इसका काम केवल अदालत का है। इसके साथ ही कोर्ट ने सभी राज्यों की सरकारों को वायु प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण पर लगाम लगाने के लिए जरूरी कदम उठाने के निर्देश दिए और पटाखों को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस भी जारी की है। चलिए अब जानते हैं पटाखों पर क्या गाइडलाइन है। पटाखों को लेकर सुप्रीम कोर्ट दो बार गाइडलाइंस जारी कर चुका है। आपको बता दें, पहली बार 23 अक्टूबर 2018 को और दूसरी बार 29 अक्टूबर 2018 को। इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया था कि पटाखों पर पूरी तरह से रोक नहीं है और केवल उन पटाखों पर प्रतिबंध है जिसमें बेरियम सॉल्ट होता है। वहीं अक्टूबर 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने ग्रीन पटाखों को छोड़कर बाकी सभी पटाखों की बिक्री और जलाने पर रोक लगा दी थी। इन पटाखों की ऑनलाइन बिक्री पर भी प्रतिबंध लगाया गया था। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने पटाखे फोड़ने का समय भी तय कर दिया था। गाइडलाइंस के मुताबिक diwali पर रात 8 से 10 बजे तक पटाखे फोड़े जा सकते हैं। वहीं क्रिसमस और न्यू ईयर की रात 11:55 से लेकर 12:30 तक पटाखे फोड़े जा सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। धन्यवाद।